Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं प्रिया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको हिडिम्बा टेम्पल के बारे में सारी जानकारी दी थी, तो आज का जो ब्लॉग है वो dhungri Van Vihar Park के बारे में है और ये बिल्कुल हिडिम्बा टेम्पल से सटा हुआ है। तो हिडिम्बा टेम्पल के पीछे की ओर साइड में ही आपको इसका गेट दिख जाएगा। और जब भी आप हिडिम्बा टेम्पल देखने आए तो इस पार्क को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ब्यूटीफुल पार्क है। सच में गाइस, ये बहुत ही ब्यूटीफुल पार्क है। आप जब भी मनाली घूमने आए और हिडिम्बा टेम्पल आए तो इस पार्क को मिस मत कीजिएगा। तो चलिए आपको मैं इस पार्क के अंदर लेकर चलती हूँ। और इस पार्क के अंदर जाने के लिए आपको 10 रुपीज़ का एंट्री टिकट देना पड़ेगा, जो कि इसके मेंटेनेंस के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये है dhungri Van Vihar Park और ये एक डुंगरी गांव है जहां पर ये पार्क है। और इसमें सारे देवदार के लंबे लंबे वृक्ष हैं और जो कि देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं। और अगर आप विंटर के टाइम यहाँ पर आते हैं तो इन लंबे लंबे पेड़ों पर जो स्नो जम जाती है वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है और बहुत ही सुंदर नज़ारा लगता है। पर जैसा कि अभी मई मंथ है और हम लोग मई के लास्ट में यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर स्नो तो नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी खूबसूरती में कोई कमी नहीं है और यहाँ आकर आपका दिल खुश हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस पार्क में बहुत से लंबे लंबे ये देवदार के वृक्ष हैं और यहाँ पर बहुत से अच्छी प्लेसेस हैं जहाँ पर आप अपने फ़ोटो शूट कर सकते हैं, रील्स बना सकते हैं, ब्लॉग्स बना सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर ले सकते हैं। तो जैसे ही पार्क के अंदर एंटर हुए तो मैंने तो अपना कैमरा निकाला और ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया। और हमने यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ भी निकाले और मैंने बहुत सारी रील्स भी बनाई। मैंने तो पार्क के अंदर आते ही अपना कैमरा निकाला और अपने लिए रील बनाना स्टार्ट कर दी, क्योंकि ये पार्क है ही इतना खूबसूरत। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक शूटिंग पॉइंट भी है जहाँ पर बहुत सारी मूवीज़ की शूटिंग भी हुई है और बहुत से लोग अपने लिए वीडियो शूट कराते हैं। बहुत से कपल्स हैं जो कि यहाँ पर हनीमून मनाने आते हैं और अपने जो मैरिज की वीडियो है वो भी शूट कराते हैं। तो हमने भी सोचा कि हम भी अपने लिए कुछ वीडियो शूट कर लेते हैं, तो हम लोग भी स्टार्ट हो गए अपनी कपल्स वीडियो बनाने के लिए।
तो मैं कोई भी जगह मिस नहीं करती हूँ वीडियो शूट करने के लिए। जहाँ भी मुझे कोई भी अच्छी प्लेस दिखती है तो वहाँ पर मैं जाकर अपने वीडियोस बना लेती हूँ, रील बना लेती हूँ और अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ ज़रूर क्लिक कर लेती हूँ। पता नहीं इतने खूबसूरत और अच्छे मोमेंट हमें कहाँ मिलेंगे, तो मैं अपने मोबाइल में इनको कैद कर लेती हूँ और उन्हें देखकर खुश होती रहती हूँ। और इस पार्क में कुछ राइड्स भी हैं, कुछ झूले भी लगे हुए हैं। और अगर यहाँ आप कुछ खाना पीना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ छोटे छोटे रेस्टोरेंट भी हैं जिसमें आप बैठकर एंजॉय कर सकते हैं। और जैसे ही आप इस पार्क से बाहर निकलेंगे तो आपको सामने ही हिडिम्बा टेम्पल दिख जाएगा, जो हिडिम्बा टेम्पल का बैक साइड है। और यहाँ पर बहुत से लोग अपनी मन्नत मांगने आते हैं। तो ये टेम्पल जो है वो काफ़ी फेमस है, जिसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था। और जिन लोगों के संतान नहीं होती वो संतान सुख प्राप्ति के लिए इस टेम्पल में मान्यता मांगने आते हैं। तो हिडिम्बा टेम्पल के सामने एक ये बहुत बड़ा वॉकिंग पाथवे है और यहीं पर जवानी दीवानी की शूटिंग हुई थी। और यहीं से एक बारात निकलती है जिसकी रणबीर कपूर जो हैं वो हिडिम्बा टेम्पल के पास खड़े होकर वीडियो बनाते हैं। और देखिए इसके साइड में कितनी अच्छी ग्रीनरी है और दोनों तरफ देवदार के लंबे लंबे वृक्ष हैं जो देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं। तो हम ये उसी जगह आ गए हैं जहाँ से हमने एंट्री की थी और यहाँ से ही हम हिडिम्बा टेम्पल के लिए निकले थे। और यहाँ पर ये याक हैं, इनके साथ आप फ़ोटो खिंचा सकते हैं। और यहाँ पर ये बहुत सारी स्टॉल दिख जाएंगी, तो यहाँ पर जो भी वूलन क्लॉथ हैं वो आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ आप कुछ भी परचेज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और यहाँ पर एंटरटेनमेंट के लिए कुछ गेम्स वगैरह भी लोग लगा के रखते हैं और इसी से इनकी डेली की जो जीविका है वो चलती है। तो फ्रेंड्स चलते चलते काफ़ी देर हो गई है और हम लोग 11 o'clock यहाँ आए थे और I think 4 o'clock हो चुके हैं और हमको अब बहुत ज़ोर से भूख लगाई है और हम लोग कुछ खाने वाले हैं। तो जैसे ही आप इस पार्क के बाहर निकलेंगे तो आपको बाहर ही बहुत सारी शॉप दिख जाएंगी जहाँ पर फास्ट फूड मिल जाएगा आपको और बहुत सारी खाने की चीज़ें मिल जाएंगी। तो देखते हैं यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। आपको यहाँ पर समोसा, कचौड़ी, जलेबी, मोमोज़, चाउमीन सभी तरह के फास्ट फूड मिल जाएंगे। और आपको अगर खाना खाना है तो वो भी मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो भी खाना है वो थोड़ा कॉस्टली है।
तो फ्रेंड्स, हमने अपने लिए दो चाय ऑर्डर की हैं और हम अपने साथ कुछ पार्ले जी बिस्किट लाए थे, अभी वही खाएंगे। उसके बाद डिसाइड करेंगे कि हमें और क्या चीज़ खानी है। तो एक बात बता देती हूँ, यहाँ पर जो भी चाय है या टी है बहुत ज़्यादा स्वीट होती है। अगर आप नॉर्मल स्वीट कहेंगे तो भी वो आपको मीठी ही लगेगी। और ये देखिए, हमने दो कुल्हड़ वाली चाय ऑर्डर की है और अभी हम इसको एंजॉय करेंगे।
ये हमारा चाय, चीयर्स। नहीं, हॉट हॉट चीयर्स तो नहीं बोलते, तो पार्ले जी निकालना कैसी है चाय? मुझे बहुत डांटता है वीडियो बनाने पे, तो कहता है व्यू नहीं आ रहे, व्यू नहीं आ रहे, कुछ अच्छा नहीं कर रही। मैं सोच रही रोज का वीडियो डालूंगी, एक हिडिंबा टेम्पल का पूरा, ताकि मेरे पे वीडियो वीडियो ब्लॉग ही ब्लॉग हो, फिर एक सिर्फ मनाली का ब्लॉग हो, राइट। तो हर चीज़ दिखाऊंगी डिटेल में, इतने डिटेल किसी ने नहीं दिखाई होगी तुमको। अब हम खा रहे हैं पार्ले जी बिस्किट। बहुत टेस्टी है, घर से लाए हैं। इसको भी तो लेना, ये भी तो आई है हमारी तरफ।
अब बारी है मोमोज़ की, तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार यहाँ के मोमोज़ भी टेस्ट किए जाएं। हालांकि अविनाश को मोमोज़ पसंद नहीं है, फिर भी मैंने एक प्लेट मोमोज़ ऑर्डर कर दिए हैं। तो मोमोज़ का स्वाद मुझे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया और चटनी भी काफ़ी स्पाइसी है, तो चलिए काम चला लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पेट पूजा तो हो गई, लेकिन अब चलते हैं आगे। यहाँ पर एक छोटा मार्केट है जिसे हिडिम्बा मार्केट के नाम से जाना जाता है, तो वो मार्केट भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए, यहाँ पर आपको वूलन की सारी चीज़ें मिलेंगी और कुछ डेकोरेशन के आइटम भी मिलेंगे। और यहाँ पर ये लॉन्ग जैकेट हैं और कैप्स हैं और जो भी वूलन की चीज़ें हैं वो सारी आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएंगी।
ये है मनाली चाट कॉर्नर और अविनाश जी टिक्की के चटोरे यहाँ टिक्की देखते हैं, खाने बैठ जाते हैं। अभी देखते हैं कैसी टिक्की है।
तो चलिए यहाँ की टिक्की टेस्ट करके देखते हैं कि कैसी है।
बना बना।
40 रुपए की कितनी टिक्की है?
तो मुझे तो टिक्की का टेस्ट कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया और जो टिक्की का प्राइस है वो 40 रुपीज़ में 6 टिक्की है, तो आपको 5.5 से 6 रुपये के बीच में आपको एक टिक्की का प्राइस पड़ेगा।
यह है Hidimba adventure park, welcome Hidimba adventure park.
तो यहाँ पर एक एडवेंचर पार्क भी दिख रहा है, तो चलिए इसके अंदर चल के देखते हैं कि ये कैसा है। तो ये एक छोटा सा एरिया है जिसमें बच्चों के लिए कुछ राइड्स लगा दी गई हैं और कुछ झूले वगैरह भी हैं और कुछ वॉकिंग ट्रैक भी है। और साइड में देखिए एक ऑफिस है जहाँ पर आपको शायद टोकन लेना पड़ता होगा, यहाँ से जो भी राइड्स है वो मेंटेन होती हैं। तो चलो इसमें तो कुछ खास नज़र नहीं आया, चलिए बाहर चल के देखते हैं कि आगे और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ की जो रोड है वो काफ़ी नैरो है और काफ़ी अनइवन है और यहाँ पर हमेशा ट्रैफिक जाम हुआ रहता है और काफ़ी भीड़ भी रहती है। तो अभी हम लोगों को थोड़ा ATM से कुछ पैसे निकालने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर कैश चलता है, क्योंकि हर जगह नेटवर्क नहीं रहता तो आप मोबाइल से पेमेंट नहीं कर सकते। इसलिए जब भी आप यहाँ घूमने आएँ या मनाली आएँ तो अपने पास कैश हमेशा रखिएगा। और ये कोई एक चौराहा है और यहाँ पर एक ऑटो स्टैंड भी है। तो यहाँ पर कुछ जूस सेंटर भी हैं और बहुत छोटी-छोटी शॉप्स भी हैं। तो होप सो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट ब्लॉग में मैं आपको लेके चलूँगी मॉल रोड पर और वहाँ का मेन मार्केट आपको दिखाऊंगी, जो कि मनाली का बहुत फेमस और मेन मार्केट है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।